अब हम आते हैं सीधे पेज नंबर छः पे, जिस पे बात करी गई है कॉम्बिनेशन Reaction, यानी कि संयोजन अभिक्रिया। संयोजन अभिक्रिया के बारे में हम क्या डिस्कस करते हैं, देखो डेफिनेशन इसमें जो लिख रखी है वो एग्ज़ाम में लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो रट्टा नहीं मार पाते, उनके लिए मैं अपनी जो साधारण भाषा की डेफिनेशन है वो बता देता हूँ। संयोजन अभिक्रिया का सीधा सा मतलब होता है दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट मिलेंगे और एक प्रोडक्ट बनाएंगे। उदाहरण के लिए पानी और चीनी को मिलाओ, क्या बनेगा? मीठा पानी। ये Combination Reaction है। कार्बन प्लस ऑक्सीजन को मिलाया, सी ओ टू बन गया, ये Combination Reaction है। और एग्जाम्पल क्या लूँ, H two plus O two को मिलाया, एच टू ओ बन गया, पानी बन गया। ये Combination Reaction है, यानी कि संयोजन अभिक्रिया। इतनी सी बात थी हमारी Combination Reaction के बारे में। नोट्स जिसको चाहिए, यानी कि रिटर्न फॉर्म में, पीडीएफ की फॉर्म में, जैसे भी होंगे, या तो मैं यहाँ पे स्टिकर्स का यूज करूँगा या फिर मैं पीछे आपको पीडीएफ वगैरह में वो करके दे दूँगा, राइट। और जो भी मैं बता रहा हूँ इन चीज़ों को कृपया करके नोटबुक और पेन आपके हाथ में होगा, आप उसको नोट डाउन कर लेना। अदरवाइज़ पंद्रह बीस मिनट का चैप्टर आपको दो तीन घंटे लग जाएंगे करने में। Combination Reaction की जो हमारी एनसीईआरटी में जो एग्जांपल दे रखे हैं, अब हम उन पर एक नज़र डालते हैं। इसमें क्या-क्या दे रखा है कि calcium oxide plus H two O, C A O plus H two O, इन दोनों को रिएक्ट करके इन्होंने बना दिया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। एक डाउट मैं आपको और क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पे सी ए ओ को क्विक लाइम बोलते हैं और C A O H whole twice को स्लेक्ड लाइम बोलते हैं। ये क्वेश्चन बार बार पेपर्स में पूछा जाता है कंपटीशन सेक्शन में, कृपया करके इस पे थोड़ी सी नज़र ज़्यादा मारें। अब देखो C A O plus H two O, ये दोनों मिले, इन्होंने क्या बना दिया? Calcium hydroxide. ये क्या हुआ, दो रिएक्टेंट मिले, एक प्रोडक्ट बना, तो कौन सी रिएक्शन हुई? Combination Reaction, संयोजन अभिक्रिया, राइट। उसके बाद इन्होंने क्या बताया है, calcium oxide reacts vigorously with water to produce slaked lime, releasing a large amount of heat. Such a reaction is a single product. बाकी इन सब की डेफिनेशन दे रखी है। दूसरी चीज़ जो इन्होंने बताई है कि जो हमारा स्लेक्ड लाइम है, यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, स्लेक्ड लाइम का कहाँ हम यूज़ कर सकते हैं? जैसे आपकी मान लो दीवार है, ये जो स्लेक्ड लाइम आपने उस पर पेंट कर दिया, C O H whole twice से। जब आप दीवार पे पेंट करोगे उससे तो कुछ टाइम के बाद उसमें सी ओ टू का एडिशन होगा, नेचुरली होगा, और वो एक शाइनी जो सरफेस था वो पूरी तरह उस प्रोसीजर को फिनिश होने में, शाइनी फिनिश उसको गेट करने में थोड़ा सा एक दो तीन का टाइम लगता है। उसके बाद जब calcium hydroxide plus carbon dioxide की रिएक्शन पूरी हो जाएगी तो आपको जो मिलेगा that is calcium carbonate, right. दीवार पे पेंट किया, that was calcium hydroxide, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का जो एडिशन होगा वो वातावरण से होगा, एनवायरनमेंट से होगा, और वो आपको कैल्शियम कार्बोनेट दे देगा, राइट। इसमें क्या लिखा हुआ है, a solution of slaked lime produced by the reaction 1.13, यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड प्लस वाटर की जो रिएक्शन हुई थी, इस रिएक्शन से जो स्लेक्ड लाइम हमारा प्रोड्यूस हुआ था, इसी का प्रयोग हम वाइट वॉशिंग के लिए करते हैं। A solution of slaked lime produced by the reaction is used for white washing walls. Calcium hydroxide reacts slowly with carbon.